दोस्तों, ये वीडियो है Chapelwaite series का पार्ट टू, जहां पर हम एपिसोड सिक्स से लेकर एपिसोड टेन की बात करने वाले हैं। काफी सारी इंटरेस्टिंग चीजें यहां पर होने वाली हैं और इस किताब की शक्तियों को भी हम देख पाएंगे। उम्मीद करता हूं कि आपको ये जरूर पसंद आएगा और अगर आपने पहला पार्ट नहीं देखा है, पहले पांच एपिसोड नहीं देखे हैं तो जाकर देख लेना, क्योंकि उस पार्ट को देखे बिना आपको ये वाला पार्ट समझ में नहीं आने वाला। उसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में और पिन कॉमेंट में मिल जाएगा। तो चलिए अब बिना किसी देरी के चलते हैं सीधा वीडियो की तरफ। एपिसोड की शुरुआत में हमें 1848 का साल दिखाया जाता है, जहां पर हम मार्सेला बोन को देखते हैं जो कि हाथ में क्रॉस लेकर अलमारी के अंदर छुपी हुई होती है। सीन को देखकर ये पता चल रहा होता है कि मार्सेला किसी बुरे शैतान या फिर किसी बुरी चीज से बचने की कोशिश कर रही है। तभी रूम के अंदर मार्सेला का फादर स्टीफन आता है और वो मार्सेला से वही द बुक ऑफ वर्म के बारे में पूछता है जो कि मार्सेला ने कहीं छुपा दी थी। वो वहां से भागती है और नीचे चली जाती है, जहां पर उसके ग्रैंडफादर फिलिप बून उसको पकड़ लेते हैं और मारने लगते हैं और फिर मार्सेला बचने के लिए बेसमेंट में भागती है, जहां पर वो सीढ़ियों से फिसल जाती है और उसकी सीढ़ियों पर गिरने से मौत हो जाती है। और इस तरह से ये राज सालों से राज ही रह जाता है कि the book of worm Marcella ने आखिर छुपाई कहां पर थी। अब कहानी प्रेजेंट टाइम में आती है और हम देखते हैं कि जब से कांस्टेबल की वाइफ मैरी के ऊपर फिलिप बून ने अटैक किया था, तब से ही कांस्टेबल भी अपनी फ्रेंड डॉक्टर और मिनिस्टर के साथ मिलकर इस केस की गहराई से तहकीकात कर रहा होता है और इस केस के सिलसिले में वो मिसेस क्लोरिस से भी मिलने जाता है, जो कि पहले Chapelwaite में काम करती थी, जिसके पास में चार्ल्स भी गया था। और फिर कांस्टेबल द्वारा ज्यादा दबाव बनाने के बाद में मिसेस क्लोरिस इस बात की पुष्टि करती है कि स्टीफन और फिलिप बून बहुत पहले ही वैम्पायर बन चुके हैं। जी हाँ, यानी कि वो जिंदा नहीं है, वो वैम्पायर में तब्दील हो गए थे, जिनको ऑब्वियसली किसी और ने नहीं बल्कि याकूब ने ही वैम्पायर बनाया है। फिर सीन चेंज होता है और हम चार्ल्स को देख पाते हैं जो कि अपनी बेटी लोआ की बॉडी को कपड़े में लपेटकर समुद्र में प्रवाह कर देता है और इस हादसे के बाद पूरा परिवार एक तरह से मानसिक तौर पर टूट जाता है। खैर, अब हम मिनिस्टर को अपने घर पर आता हुआ देख पाते हैं और घर आने पर वो ये देखता है कि उसके ससुर उसके घर पर आए हुए हैं और उसकी वाइफ एक जगह पर बैठकर रो रही है। फिर मिनिस्टर को यहाँ पर पता चलता है कि असल में उसकी वाइफ को उसके अफेयर के बारे में पता चल गया है। तो दोस्तों, मैं आपको यहाँ पर बताना चाहूंगा कि जो सेकंड एपिसोड में हमने फेथ नाम की एक लड़की को एक कुपोषित बच्चे को जन्म देते हुए देखा था, मिनिस्टर का असल में फेथ के साथ में ही अफेयर था। इस अफेयर के चलते उसके ससुर और उसकी वाइफ मिनिस्टर को घर से भी निकाल देते हैं। फिर हम देखते हैं कि कांस्टेबल घर के अंदर है और वो मैरी को तिल तिल करके मरते हुए नहीं देखना चाहता था, इसलिए वो मैरी के मुंह पर तकिया रख कर दबा देता है, जिससे उसकी मौत हो जाती है। अब साथ ही साथ कांस्टेबल खुद को खत्म करने के लिए अपने गन से अपना ही भेजा उड़ाने वाला था, लेकिन तभी मैरी दोबारा उठ जाती है, मगर अब की बार वो इंसान नहीं बल्कि वो वैम्पायर बन चुकी थी और उसको देखते ही कांस्टेबल गोली चलाने से रुक जाता है। और हम जानते हैं कि यहाँ पर बून ने उसको काटा था, जिसका मतलब ये है कि वो वैम्पायर बन चुकी है।
फिर सीन चेंज होता है और हम चार्ल्स को देख पाते हैं और रात हो चुकी है और चार्ल्स घर में बैठकर स्टीफन का इंतजार कर रहा होता है और आज वो पूरे मूड में होता है कि वो उसको मार डालेगा। और जैसे ही उसको एहसास होता है कि घर के अंदर कोई आया है, वो गन लेकर रेडी हो जाता है, लेकिन जब गेट खुलता है तो वहां पर स्टीफन नहीं बल्कि लोआ होती है, जो कि अब वैम्पायर बन चुकी है। यानी कि इन वैम्पायर्स के काटने के बाद में जैसे ही इनको मारा जाता है तो उसके कुछ टाइम बाद ही वो वैम्पायर बन जाते हैं। और फिर लोआ चार्ल्स को लेकर खलियान में जाती है, जहां पर स्टीफन और फिलिप पहले से ही मौजूद थे। लोआ अब स्टीफन और फिलिप की टीम को ज्वाइन कर चुकी है और कुछ देर बात करने के बाद में वो तीनों वहां से भाग जाते हैं, जिसके साथ में एपिसोड छह का यहीं पर अंत हो जाता है। एपिसोड सेवन की शुरुआत होती है और हम देखते हैं कि चार्ल्स एक सपने में है और स्लीप वॉक करता हुआ डिफरेंट डिफरेंट सीन्स में जंप करता है, जिसके अंदर वो पहले मार्सेला को देखता है और फिर अपने डैड को देखता है, जो कि बचपन में उसे जमीन में जिंदा दफन करने की कोशिश कर रहे थे। फिर एकदम से ही वो एक ग्रेवयार्ड में पहुंच जाता है, जहां पर वो कब्र को खोलता है तो उसके अंदर उसे द बुक ऑफ वर्म मिलती है। असल में इस सीन के अंदर द बुक ऑफ वर्म उसे याद करके अपनी लोकेशन पर बुला रही थी। ऐसा चार्ल्स के साथ पहले भी हो चुका है, लेकिन कभी वो इस बात को समझ ही नहीं पाया कि उसके साथ ये होता क्यों है, और वो इसे अपनी खानदानी वर्म फोबिया समझ रहा था, जबकि ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता। फिर हम देखते हैं कि चार्ल्स किताब को खोलता है और उसके अंदर देखते ही उसका पूरा शरीर अकड़ जाता है, जिसके बाद में ये किताब चार्ल्स को एक विजन दिखाती है, जिसके अंदर दुनिया अंधेरे में डूबी हुई है और याकूब इस दुनिया के ऊपर राज कर रहा है। जमीन पर ढेर सारे इंसानों की लाशें बिखरी हुई हैं, जो कि बहुत ही हॉरिबल है। और ये सब देखने के बाद चार्ल्स बुक को ही बंद कर देता है, यानी कि इस किताब के अंदर नेक्रोमेंसी और बहुत ही भयानक शक्तियां हैं और यही रीजन है कि याकूब को ये किताब चाहिए थी। खैर अब चार्ल्स को एहसास हो जाता है कि अगर ये किताब किसी के हाथ में लग गई तो दुनिया में कोई भी नहीं बचेगा, इसलिए वो इस किताब को किसी को भी ना देने का फैसला करता है, यानी कि वो याकूब को ये किताब देने नहीं वाला था और उसने अपनी फैमिली को रिस्क पर डाल दिया था। फिर हम देखते हैं कि चार्ल्स किताब को लेकर घर आ जाता है और वो रेबेका को बताता है कि किसी तरह हमें इस किताब को बचाना होगा। फिर वो सब मिलकर पूरे घर को सील करते हैं और घर के बाहर ही सभी दीवारों के ऊपर पेंट से क्रॉस बनाते हैं ताकि किसी वैम्पायर को अंदर एंटर करने के लिए जगह ही ना मिले। मगर इस दौरान चार्ल्स पूरे टाइम किताब को अपने सीने से लगाकर रखता है, जिसकी वजह से किताब उसके माइंड को करप्ट करने लगती है और वो भी अपने डैड की तरह ही बिहेव करने लगता है, यानी कि उसके डैड के पास में भी ये किताब थी और वो भी धीरे धीरे करप्ट हो रहे थे। यही रीजन था कि वो उसको दफनाने वाले थे और सेम चीज के विजन्स चार्ल्स ने भी देखे थे कि वो अपने ही बच्चों को दफना रहा था। एंड एक खास चीज की यहाँ पर रेबेका और चार्ल्स के बीच में कुछ ना कुछ चल रहा था, यानी कि वो दोनों ही एक दूसरे का लव इंटरेस्ट बन रहे थे। अब तभी चार्ल्स बेसमेंट के अंदर जाता है और फिर वहां पर चार फांसी के फंदे लगा देता है ताकि वो किसी बुरी चीज के होने से पहले ही खुद को और अपने बच्चे को खत्म कर दे। मगर चार्ल्स की इस हरकत को रेबेका देख लेती है और वो मौका पाते ही चार्ल्स के सर पर वार करके उसे बेहोश कर देती है, क्योंकि वो समझ गई थी कि ये किताब उसको भी करप्ट कर रही है। और जब चार्ल्स होश में आता है तो वहां पर रेबेका, कांस्टेबल और मिनिस्टर मौजूद होते हैं।
रेबेका चार्ल्स को सारी बात बताती है कि जो भी कुछ टाइम पहले हुआ था और जो किताब है उसे कांस्टेबल ने अपनी वाइफ मैरी के साथ बांधकर बेसमेंट में रख दिया है, क्योंकि ये किताब इन वैम्पायर्स के माइंड को करप्ट नहीं कर सकती, क्योंकि वो ऑलरेडी करप्टेड होते हैं। और आपको याद होगा कि एप्पल गर्ल और याकूब ने एक सुप्रीम गॉड या फिर डार्क लॉर्ड के बारे में बात करी थी, तो उनकी पावर्स इस्तेमाल करने का और उन तक पहुंचने का एक ही रास्ता है ये किताब, यानी कि द बुक ऑफ वर्म्स। यहाँ पर इस डार्क लॉर्ड को वर्म का नाम दिया गया है। खैर दूसरी तरफ जब वैम्पायर के लीडर याकूब को पता चलता है कि किताब को खोज लिया गया है, लेकिन चार्ल्स ने अपना प्रॉमिस उससे तोड़ा है और वो अब किताब को नहीं देने वाला, तो याकूब अपने वैम्पायर्स और फॉलोअर्स की टीम को इकट्ठा करता है और Chapelwaite की तरफ निकल पड़ता है किताब को लाने के लिए। यानी कि उसके ग्रुप के अंदर खाली वैम्पायर्स नहीं बल्कि कई सारे इंसान भी थे। खैर अब हम देखते हैं कि रात का वक्त है और स्टीफन, फिलिप और लोआ Chapelwaite के सामने आते हैं। स्टीफन चार्ल्स से कहता है कि वो किताब उसको दे दे और इसी में उसकी भलाई है। तभी खिड़की से एक बड़ा तीर आता है और सीधा फिलिप को लगता है। अब तीर के अंदर एक तार भी लगा हुआ था जिसकी मदद से चार्ल्स फिलिप को घर के अंदर खींच लेता है और फिर चार्ल्स एक कुल्हाड़ी की मदद से फिलिप का सर धड़ से अलग कर देता है और कटे हुए सर को स्टीफन के पास फेंक देता है। और ये काम चार्ल्स ने स्टीफन से रिवेंज लेने के लिए किया था क्योंकि उसी ने लोआ को चार्ल्स से छीना होता है। और इसी के साथ में एपिसोड सेवन का यहीं पर अंत हो जाता है। अब एपिसोड आठ जो है ना, यहाँ पर ज्यादा कुछ नहीं है सिवाय एक लंबी बातचीत और लड़ाइयों के। खैर अब हम देखते हैं कि घर के सभी लोग, कांस्टेबल और मिनिस्टर घर के अलग अलग कोनों के अंदर गन लेकर तैनात हो जाते हैं लड़ने के लिए और चार्ल्स घर में घूम घूम कर सभी सिचुएशन के ऊपर नजर रख रहा था। तभी चार्ल्स नोटिस करता है कि कांस्टेबल बार बार बेसमेंट में मैरी के पास जा रहा है और जब वो उसके पीछे जाता है तो देखता है कि कांस्टेबल मैरी को अपना ही खून फीड करवा रहा होता है। कांस्टेबल असल में अपनी वाइफ मैरी से बहुत प्यार करता है और मैरी भूखी होती है और इस अंधे प्यार के चलते कांस्टेबल अपना ही ब्लड मैरी को पीने देता है। और इसी दौरान मैरी कांस्टेबल के माइंड को करप्ट करने की कोशिश करती है क्योंकि उसका सोर्स यही किताब है और उससे ये कहती है कि तुम मेरा भी ब्लड पी लो और मेरी तरह वैम्पायर बन जाओ। मैरी बोलती है कि इस तरह से हम दोनों अमर हो जाएंगे और कभी भी जुदा नहीं होंगे, मगर कांस्टेबल मैरी की इस बात से सहमत नहीं होता और वहां से चला जाता है। अब हम देखते हैं कि याकूब अपने फॉलोअर्स के साथ में Chapelwaite पहुंच गया है और वहां पर आकर सबसे पहले वो Chapelwaite का मुआयना करता है और कुछ ही देर के बाद में दूसरे वैम्पायर्स घर के ऊपर हमला कर देते हैं। लड़ाई के दौरान चार्ल्स की टीम खलियान को बचाने में लगी हुई होती है क्योंकि वहां से एक सुरंग सीधा घर के अंदर आती थी, मगर फिर भी एक वैम्पायर सुरंग को ढूंढ लेती है और फिर वहां से कई सारे वैम्पायर्स घर के अंदर आने लगते हैं। इसी दौरान लोआ को इस बात का एहसास हो जाता है कि उसका परिवार खतरे में है और एक वैम्पायर होने के बावजूद भी उसके अंदर अभी भी अपनी फैमिली के लिए फीलिंग्स होती है। और जब इंसान वैम्पायर से हार रहे होते हैं तब लोआ घर के अंदर आती है और अपने भाई टाने को ढूंढ लेती है। टाने भी देखता है कि वो चारों तरफ से घिर चुका है और तब लोआ उसको कहती है कि किताब कहाँ पर है ये मुझको बता दो, क्योंकि वो याकूब को किताब वापस करके इंसानों को बचा सकती है। और टाने अपने परिवार को बचाने के लिए लोआ को बता देता है कि वो किताब बेसमेंट के अंदर है फिर लोआ वहां से वो किताब ले आती है और याकूब को दे देती है। फिर एकदम से ही सारे हमले रुक जाते हैं और चारों तरफ एक घुप शांति हो जाती है। चार्ल्स अब बाहर आकर देखता है तो वहां पर याकूब के पास में किताब और लोआ दोनों ही हैं और वो सब वापस जा रहे होते हैं। चार्ल्स यहाँ पर अफसोस करने के अलावा और कुछ नहीं कर पाता, जिसके साथ में ये एपिसोड यहीं पर खत्म हो जाता है। अब जैसा कि आपने अब तक देखा कि याकूब के पास में किताब आ चुकी है और वो पूरे दुनिया को यहाँ पर अंधेरे में डुबाने की तैयारी में है, तो क्या ऐसा हो पाएगा या फिर चार्ल्स और उसकी टीम कुछ ना कुछ कर पाएगी? तो इसके लिए हमें एपिसोड नाइन की तरफ बढ़ना होगा। तो एपिसोड नाइन की शुरुआत में याकूब अपने फॉलोअर्स के साथ वापस जेरूसलम लौट आ जाता है। याकूब अपने घोड़े से उतरता है और सभी को कहता है कि जो काम सालों से कोई भी नहीं कर पाया वो काम कुछ ही दिनों में लोआ ने कर दिखाया है, और इसलिए वो सबको कहता है कि अपने घुटनों पर बैठो और लोआ को रिस्पेक्ट दो। मगर यहाँ पर एप्पल गर्ल नील करने में संकोच करती है क्योंकि वो याकूब के लिए सालों से खिदमत कर रही है और वो याकूब की खास बनना चाहती थी। मगर एक छोटी बच्ची जो कि कुछ ही दिनों पहले वैम्पायर बनी है यहाँ पर आई है, वो याकूब की खास बन जाए ये उसको बिल्कुल भी हजम नहीं होता। मगर आखिर में याकूब के गुस्सा करने पर एप्पल गर्ल को भी नील करना पड़ता है। फिर हम देखते हैं कि चार्ल्स अपने घर में बैठा हुआ है और सभी लोग आपस में बात कर रहे होते हैं कि अब तो किताब याकूब के हाथ लग चुकी है, तो अब इंसानियत को बचाने के लिए हम क्या ही कर सकते हैं। फिर चार्ल्स और बाकी सब आपस में बात करके इस बात पर सहमत होते हैं कि वो अकेले तो इस जंग को जीत नहीं सकते, इसलिए अब वो मैरी को टाउन में ले जाएंगे और सभी को एक जिंदा वैम्पायर दिखाकर उनको आने वाले खतरे के बारे में बता देंगे। फिर चार्ल्स और उसकी टीम मैरी को कंबल में लपेट कर टाउन के अंदर ले जाते हैं और टाउन के लोगों को वैम्पायर्स के बारे में बताते हैं, लेकिन एज यूजुअल उन पर कोई भी विश्वास नहीं करता। लेकिन जब वो मैरी को कंबल से निकालते हैं तो चौंक जाते हैं और सारे लोग उसे देखकर इधर उधर भागने लगते हैं। मैरी पर अब सूरज की रोशनी पड़ते ही उसका शरीर पूरी तरह से जलने लगता है और कुछ देर के बाद में उसके पूरे शरीर में आग लग जाती है और मैरी मारी जाती है। फिर हम देखते हैं कि मिनिस्टर की वाइफ उसके पास में आती है और उससे इस बात के लिए माफी मांगती है कि उसने उसे घर से बाहर निकाल दिया, और वो मिनिस्टर को इस बात के लिए अप्रिशिएट करती है कि वो इंसानियत के लिए लड़ाई कर रहा है। मगर ये सब उसकी वाइफ की एक चाल होती है। असल में वो अभी भी इस बात से जल रही होती है कि उसके हस्बैंड ने एक एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर कैसे किया। फिर वो मिनिस्टर को खाना खिलाने के बहाने घर ले जाती है और उसके खाने में जहर देकर उसको मार देती है और खुद को भी खत्म कर लेती है। यानी कि उसका सिंपल सा फंडा था कि अगर मेरी लाइफ बर्बाद हुई है तो तुम्हारी भी होगी। खैर दूसरी तरफ हम देखते हैं कि याकूब अपने उन फॉलोअर्स को भी वैम्पायर बना रहा होता है जो कि अभी भी इंसान थे, और ऐसा इसलिए ताकि वो सब मिलकर इंसानियत को खत्म कर दें जब याकूब किताब की मदद से दुनिया को अंधेरे में डुबा देगा। अब यहाँ पर इंसानों के ग्रुप के अंदर भी बहुत सारे लोग इकट्ठा हो चुके हैं जो कि कुछ ही देर में जेरूसलम लौट निकलेंगे। अब टाउन से निकलने से पहले चार्ल्स सभी औरत और बच्चों को चर्च में इकट्ठा करवा देता है और उन्हें स्ट्रिक्टली कहता है कि चाहे जो भी हो जाए रात में चर्च का गेट नहीं खोलना है, और वो चर्च की रखवाली को लीड करने की जिम्मेदारी अपनी बेटी ऑनर को देता है।
फिर हम Jerusalem's Lot में देखते हैं कि सब कुछ अरेंज होने के बाद में याकूब किताब को पढ़ना शुरू करता है और जैसे ही उन शब्दों का उच्चारण हवा में गूंजता है, आसमान में बादल छाने लगते हैं। सूरज को देखकर ऐसा लगता है जैसे उस पर ग्रहण लगने वाला हो। और इस एपिसोड का सबसे बेस्ट पार्ट इन्हीं शब्दों का उच्चारण है जो कि सुनने में बहुत ही हॉरर और क्रीपी लगता है। और इसी डार्क लॉर्ड को बुलाने के शब्दों के उच्चारण के साथ में ये एपिसोड भी यहीं पर खत्म हो जाता है। अब दोस्तों हम आ जाते हैं इस सीरीज के एंडिंग वाले एपिसोड पर, यानी कि एपिसोड 10 के ऊपर। यहाँ पर काफ़ी सारी चीज़ें देखने को मिलेंगी कि कैसे यहाँ पर चार्ल्स और बाकी सभी लोग दुनिया को बचाएंगे, क्योंकि दुनिया यहाँ पर तबाह होने के कगार पर थी। खैर अब हम देखते हैं कि सारे इंसान टाउन से घोड़े पर सवार होकर Jerusalem's Lot निकल जाते हैं, मगर जब तक वो सब Jerusalem's Lot पहुंचते हैं तब तक याकूब किताब के सारे शब्दों को पढ़ चुका होता है और एकदम से ही सूरज पर पूरा ग्रहण लग जाता है। और दोस्तों अगर सही बताऊं तो ये सीन इस पूरे सीजन का सबसे खूबसूरत सीन है। सूरज पर ग्रहण लगने के बाद जब पूरी दुनिया के अंदर घुप अंधेरा छाया हुआ होता है, तब आसमान में अनगिनत तारे और गैलेक्सीज हमें साफ साफ दिखाई देती हैं और वो धीरे धीरे अंधेरे की ओर मूव करते हैं। फिर हम देखते हैं कि Jerusalem's Lot में इंसानों और वैम्पायर्स के बीच एक जोरदार लड़ाई शुरू हो जाती है, क्योंकि लड़ने के अलावा इंसानों के पास में कोई और रास्ता नहीं था। और जब वो सब लड़ रहे होते हैं तभी रेबेका को एक वैम्पायर पीछे से खींचकर झाड़ियों में ले जाता है और वो कोई और नहीं बल्कि रेबेका के ही डैड होते हैं। वो रेबेका को अपना ब्लड ऑफर करते हैं और कहते हैं कि इसको पी लो और हमारे जैसी बन जाओ, लेकिन रेबेका इस ऑफर को रिफ्यूज कर देती है क्योंकि वो जानती थी कि इस डार्क दुनिया में तबाही के अलावा कुछ नहीं मिलने वाला। खैर इस सीन से हमको पता चलता है कि वैम्पायर होने का ये मतलब नहीं है कि वो सिर्फ डार्कनेस को ही चूज करेगा या सिर्फ गलत ही काम करेगा। और इस सीरीज के अंदर वैम्पायर्स के बारे में ये स्पेशल चीज है। वैम्पायर्स के पास भी वही इंसानी दिमाग और फीलिंग्स होती हैं और वो चाहे तो अपने परिवार की केयर भी कर सकते हैं और अच्छे काम भी कर सकते हैं। बस वैम्पायर्स को ह्यूमन ब्लड फीड करना पसंद है, इसलिए वो इंसानों से अलग होते हैं। और इस चीज का एग्जाम्पल हमने लोआ के केस में देखा था कि उसने टाने की जान बचाई थी। फिर हम देखते हैं कि चार्ल्स वैम्पायर से लड़ते हुए उस चर्च के अंदर पहुंच जाता है जिसके अंदर याकूब है और वहां पर लोआ भी होती है। अंदर आने के बाद याकूब लोआ को चार्ल्स को मारने के लिए भेजता है, मगर यहाँ पर लोआ अपने परिवार का ही साथ देती है और वो उस एप्पल गर्ल को मार देती है जो कि चार्ल्स पर पीछे से हमला करने वाली थी। फिर चार्ल्स और याकूब के बीच एक अच्छी खासी लड़ाई होती है जिसके अंदर याकूब चार्ल्स के ऊपर भारी पड़ता है। ऑब्वियस ही बात है कि याकूब के अंदर ज्यादा पावर है और तभी वहां पर स्टीफन आ जाता है और वो किताब को लेकर वहां से भाग जाता है। स्टीफन की इस हरकत से याकूब का ध्यान भटक जाता है और चार्ल्स मौका पाकर एक क्रॉस लॉकेट याकूब के गले में स्टैब कर देता है और फिर चार्ल्स खड़ा होता है और याकूब का सर कुल्हाड़ी से काट देता है और इन वैम्पायर्स का सर कुल्हाड़ी से काटते ही वो खत्म हो जाते हैं या फिर उनके ऊपर सनरेज पड़ जाए तो भी वो खत्म हो सकते हैं, जैसे कि मैरी खत्म हुई थी।
फिर चार्ल्स वहां से भागते हुए पहाड़ी पर स्टीफन के पास पहुंचता है, जो कि किताब के अंदर शब्दों को दोबारा पढ़ रहा होता है, यानी कि अब वो खुद सारी पावर चाहता था। फिर यहाँ पर चार्ल्स और स्टीफन के बीच में लड़ाई होती है और चार्ल्स एक पत्थर से स्टीफन को मार मार कर उसका सर फोड़ देता है और उससे किताब ले लेता है। फिर रेबेका पीछे से आती है और वो जैसे ही खुली हुई किताब को बंद करती है तो आसमान कुछ ही मिनटों में दोबारा साफ हो जाता है, यानी कि डार्क लॉर्ड अभी भी पूरी तरह से यहाँ पर नहीं आया था। और सूरज निकलने की वजह से जितने भी वैम्पायर्स बाहर होते हैं वो जलकर खत्म होने लगते हैं और कुछ वैम्पायर्स अपनी जान बचाकर भागने में कामयाब हो जाते हैं। यानी कि यहाँ पर यह किताब खाली याकूब को नहीं बल्कि किसी को भी चाहिए, क्योंकि उसके अंदर ढेर सारी पावर्स हैं। फिर हम देखते हैं कि लड़ाई के अंदर ज्यादातर आदमी तो मर चुके हैं और चार्ल्स लोआ को लेकर वापस Chapelwaite चला जाता है और बाकी बच्चों को भी टाउन से वापस घर बुला लेता है। चार्ल्स जानता है कि अभी भी कुछ वैम्पायर्स बचे हुए हैं और वो इस किताब की तलाश में दोबारा आएंगे, उसके परिवार को नुकसान पहुंचाएंगे। इसलिए चार्ल्स एक प्लान बनाता है जिसके अंदर वो लोआ का ब्लड पीकर खुद वैम्पायर बन जाता है और डॉक्टर की मदद से अपने सीने को कटवा कर किताब को अपनी ही बॉडी के अंदर डलवा लेता है ताकि कोई और किताब को उससे ना छीन पाए, जो कि सुनने में काफी सिंपल लगता है, लेकिन चार्ल्स ने यहाँ पर खुद का बहुत बड़ा बलिदान दिया है। वो जानता है कि वो हमेशा अब अंधेरी दुनिया में ही रहेगा। फिर आखिर में जब चार्ल्स घर को छोड़कर जा रहा होता है तो वो अपने तीनों बच्चों को समझाता है कि मैं जानता हूं कि अब लोआ तुमसे थोड़ी अलग है, लेकिन किसी भी कीमत पर तुम्हें साथ रहना होगा। और ये सब कहने के बाद में चार्ल्स Chapelwaite को छोड़कर गुमनामी में चला जाता है ताकि कोई और उसको ढूंढ ना पाए। और हम देख पाते हैं कि वो एक बोट पर ही जा रहा था, वो भी बिल्कुल अकेले और अंधेरी दुनिया में। और साथ ही साथ यहाँ पर उसने तीनों बच्चों की जिम्मेदारी अपने लव इंटरेस्ट रेबेका को दी होती है। एंड ऑब्वियसली रेबेका के हाथ में भी एक अच्छी कहानी लग जाती है अपनी किताब के लिए। और वो ये भी जान गई थी कि उसके पिता के साथ में क्या हुआ था और वो वैम्पायर बन चुके थे। और बस यहाँ पर चार्ल्स के तीनों बच्चे दूर से ही चार्ल्स को देखते रहते हैं और रोते रहते हैं। और बूम, इसी के साथ में Chapelwaite series यहीं पर खत्म हो जाती है। तो दोस्तों ये थी इस सीरीज की कहानी। बात करें इसकी एंडिंग की तो काफी सिंपल है लेकिन स्टिल काफी डार्क है। अगर आप सोच कर देखो तो चार्ल्स यहाँ पर जीते जी अपने बच्चों से अलग हो गया। वो जानता था कि इसके अलावा कुछ और रास्ता नहीं है, क्योंकि अगर चार्ल्स यहाँ पर जिंदा रहता तो कभी ना कभी जो कर्ज था वो उसके बच्चों के ऊपर चला जाता, क्योंकि इस किताब के ऊपर इनकी फैमिली का साइन है, इनका नाम लिखा हुआ है, वो भी खून से, यानी कि एक डार्क लॉर्ड के साथ कॉन्ट्रैक्ट है। और ये किताब उसने खुद के पास इसलिए रखी है क्योंकि ये जो किताब होती है वो हमेशा बून फैमिली के जिंदा इंसानों को ही बुलाती है। उनको सपने आते हैं और वो बहुत अजीब अजीब हरकतें करते हैं। और चार्ल्स अपने बच्चों को इन चीजों से दूर रखना चाहता था। आपको याद होगा कि टाने को भी यहाँ पर वही वर्म फोबिया या फिर ये कहें वो कर्स होता है, तो चार्ल्स ने इस कर्स को अपने ऊपर ले लिया। वो खुद वैम्पायर बन गया और किताब को अपने ही सीने के अंदर छुपा लिया। आई मीन लिटरली उसको काट कर अंदर छुपा लिया, ताकि अगर कोई भी वैम्पायर उसका पीछा भी करता है तो वो डायरेक्टली उसके पास में आए, ना कि उसके बच्चों के पास में जाए।
और अब जब ये किताब चार्ल्स के खुद के शरीर के अंदर है तो ये किसी और को बुला भी नहीं पाएगी। बेसिकली चार्ल्स ने यहाँ पर किताब की शक्ति को वैम्पायर बनकर खुद के अंदर कंटेन कर लिया है, या फिर ये कह सकते हैं वो एक बॉक्स है जिसके ऊपर बहुत सारे मार्किंग्स हैं, जिसके चलते ये किताब बाहर नहीं आ सकती और उसकी शक्तियां किसी और को नहीं बुला पाएगी, यानी कि बून फैमिली के किसी भी जिंदा पर्सन को नहीं बुला पाएगी। और चार्ल्स ने जो अपने बचपन में झेला था वो नहीं चाहता था कि वो सेम चीज अपने बच्चों के साथ में करे, जैसे कि चार्ल्स के पिता उसको मारने वाले थे और वो नहीं चाहता कि वो अपने बच्चों को ऐसे मारे। बात करें लोआ के बारे में तो वो वैम्पायर जरूर बन गई है, लेकिन अभी भी उसके मन में अपने परिवार के लिए बहुत प्यार है। और यही इस सीरीज को अलग बनाती है कि वैम्पायर जो यहाँ पर है वो अपने आप को चूज कर सकते हैं कि वो सही की साइड रहेंगे या फिर गलत की साइड। अब देखो यहाँ पर जो वैम्पायर्स है ना, खून पीना उनके नेचर के अंदर है और वो उसको कंट्रोल नहीं कर सकते, लेकिन अच्छी साइड चूज करना या फिर बुरी साइड चूज करना पूरी तरह से उनके हाथ में है। उम्मीद करता हूँ कि आपको ये सीरीज पसंद आई होगी। पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल के ऊपर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि ऐसी ढेर सारी इंटरेस्टिंग सीरीज आने वाली हैं। क्योंकि मुझे पता है आजकल आपको मूवीज वगैरह तो इतनी पसंद आती नहीं है, और सच कहूँ तो मूवीज यहाँ पर इतनी इंटरेस्टिंग आजकल आ भी नहीं रही हैं, तो यहाँ पर सीरीज काफी बढ़िया है, तो आने वाले टाइम में वही आएंगी। तो वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कर देना, चैनल के ऊपर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए। तो मैं आप सबको मिलता हूँ अगली वीडियो के साथ में, तब तक के लिए।